हेलो दोस्तों मैं हूँ gebaut अर आप देख रहे हैं मेरा चैनल रेनुकाड़ोगी तो आज असमें बताहूंगी टेल्गू में कक्रालु बोलते हैं इसको पीठा भी बोलते पीठा है एक तरह से नार्यल भर के इसके लिए सबसे पहले में दो गिलास पानी दालूँगी और फिर उसमें स्वाधनुसान नमक डालूँगी और चीनी भी डालूँगी टेस्ट के लिए ताकि इसके चिलके में भी मिठास रहे फोड़ा सा नमक रहे तो यह इसको हम बोईल करने के लिए रख देंगे यह आटा का बनता है तो आटा करना आप ले रहेंगे एक गिलास तो जैसे एक गिलास में आटा डाल रहे हूं इसमें दो गिलास डालूँगी दो गिलास आटा डालना है तो एक गिलास में पहले डाल दी हूं वोईल वाली पानी में अभी दूसरे गिलास में इसके उपर से और डालूँगी तो आटा को बगल में और थोड़ा स यह आit में नहीं हो यह जल्दी जल्दी मिलाना है कपड़ार पकर लेना यह जो भी आप पकड़तियों जिस्सें बरतन और एक हाथ को लगतार इस तरह से चलाती रह्यना है ताकि इसका लडू नहीं बने और अची तरह से मिक्स हो जाए तो देelse मिक्स हो गया है अब इसको में हम ढ़कन लगा देंगे दो मिनिट के लिए ताकि अच्छी तरह से सॉप्ट हो जाए इसके उपर में ढ़कन लगा दी हूँ अब यह थोड़ा सच ठंडा हो जाए तब इसको हम आटा जैसे आटा लगा देंगे और जो में बाप में पकाई थी थोड़ा से थन्डा होना है एस तरह से इसको गूत लेंगे मसल-मसल के गूत लेंगे दाकि इसके चिल्कıs कुलॹом यह प私के सरा सहिए िससको उब्ली आटा लगा रही है है तो देखे यह आटा सरा कि भी डाले जिसे यह और चिकनार है और अच्छी तरह से पानी बिल्कुल नहीं डालें Go आटा का जब बन रहा है तो इसमें हम घी से घी यूज करेंगे और घी से इसको थुड़ा थुड़ा लेके इसको मैस करेंगे एक आटा गुंद लेंगे तो देखिए किस तरह से में गुंद रही हूं ताकि एकदम सौफ्ट और अच्छा सा कुरकुरे बने इसको पीठा सुली और क्या नाम आप देख के बता सकते हो किसको क्या बोटे हो उतों Eh So yeah यह हर फुजा पार्ट में रर बना अब जैसे मागर्शी लच मतलब गुरुवार आ रहा है मागर्शी गुरुवार तो उसमें ये बनता है ये वला ये गनिश पूजा में भी बनता है बहुत सारी पूजा में आप इसको प्रशाद की तौर पर बना सकते हैं घर पे तो देखिए मैं यहां पर थोड़ा सा घी ड के लिए चाहिए अंदर नारिल का नारिल जो भून के रखे इसका आपको लिंक मिल जाएगा मेरे और वीडियो में इसको बनाकर दिखाई हूं तो आप वहां से िक्रिव नाररील करे हैं पता तो यूप लिए अच्छी तरह से और नारील वाल आपके पास भी स्कूवol और नाररील को ड़ेछ में नारील तेल को नारिल डालना है और उसमें आप गूर डालेंगे जितना को मीठा चाहिए बस उसको लगातार प्राइक करते रहना है जब तक गूर गले नहीं और जब गूर गल जाए और अच्छी तरह से मिक्स हो जाए तब इसमें लहाची पोड़ा डालेंगे और आपका बनके रे तो देखें में घी से बना रहे हैं तो ज्यादा से घी ले लिए जब गरम हो गया तो इसको हम स्लो आच कर लिया है जब आच करने के बाद हम इसे हम स्लोली स्लोली फ्राइग करेंगे तो ज्यादा तेज आच नहीं रखनी है जम स्लो आच रखनी है ताकि इसकी क्रिप्सी बने रहें और अच्छी तरह से यह फ्राई हो जाए तो देखें तेल लेके उपर उपर हम डाल रहे हैं ताकि फटे ना अगर फट जाए तो इसमें जो नारिल का अंदर का कोरे निकल जाने से तेल खराब हो सकती है तो हमें ध्यान देना है कि इसे फटने नहीं देना है आप तुरंद बना और तुरंद तलो अगर आप इसको बना बना के रखोगे तो यह सुख के फटने जैसे हो जाएगा इसलिए जब भी आप बनाते हो तो तुरंद आप घी या तेल गरम किजिए और पटाफट बना बना के इसको तलिए तो यह तुरंद तुरंद बनने वाला परदा इसको रखना नहीं है अगर रखोगे तो फट चाएगा फीरल अच्छा नहीं बनेगा तो देखें कहीं कहीं करेक हो रहा है थोड़ा फट रहा है तो हमको सहजानी career से को दलना है थाकि शऑन 12 बाहर ना निकल पाए अब इसको हम थोड़ा सब पलट देंगे सारे जितने हैं सब को थोड़ा पलट देंगे तो दोनों तरफ से क्रिप्सी लाल होनी चाहिए तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कमेंड और सेर करना चैनल पर नहीं हो तो बैल आइकन के साथ प्रेस करना ताकि निन्यू नोटिफिकेशन मिलते रहें जो भी भी वीडियो डालूं आप तक पहुंच जाए तो देखिए दोस्तों इसी तरह से अलट प काज़ीबी के साथ में तब तक ले बाइबायबाय टेक क्यारूं